आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक वेबसाइट बिल्डर की एक्सरसाइज दूंगा, जिसकी सहायता से आप लोग अपनी मनचाही वेबसाइट बिल्ड कर सकते हैं। आपको करना क्या है ये मैं आप लोगों को बताऊंगा और आप लोगों को इस एक्सरसाइज से पता चलेगा कि डॉम से रिलेटेड जो हमने पढ़ी थी उनका क्या यूज है। इस वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में चैलेंज एक्सेप्टेड जरूर लिख देना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, लेट्स रोल द इंट्रो. तो गाइज यहाँ पर मैं आप लोगों को अगली एक्सरसाइज देने के लिए बनाने वाला हूँ एक फोल्डर जो कि होगा हमारा वीडियो 73 का फोल्डर, ठीक है। और इस 73 के फोल्डर के अंदर मैं एक सिंपल सा वी एस कोड फोल्डर खोल लूँगा, index dot H T M L बनाकर थोड़ा सा टाइम वेस्ट करूँगा एक बॉयलर प्लेट डालकर भी। और यहाँ पर मैं क्वेश्चन आप लोगों को बताता हूँ अभी आपको क्या करना है। मैं आप लोगों को एक कार्ड दूंगा, उस कार्ड का फोटो दूंगा। आपने क्या करना है कि आपने उस कार्ड को कुछ डेटा के साथ लगाना है। उस कार्ड के अंदर जो डेटा होगा वो ऐड होना चाहिए जब जब आप लोग एक फंक्शन को रन करोगे और उन फंक्शंस को आप दोगे कि उस कार्ड में क्या आया। लेट मी एक्सप्लेन कि आपने करना क्या है, फिर आप लोगों को भी पता चल जाएगा कि क्या करना है। तो ये कार्ड डॉट पी एन जी है, ये एक पी एन जी फाइल है। आपने क्या करना है, ये टाइटल, ये है चैनल नेम, ये है नंबर ऑफ व्यूज़ और ये है कि कितना पुराना वीडियो है। ये आप लोगों ने कार्ड पूरा डिज़ाइन करना है, ठीक है। और ये जो इमेज है आपकी, ये इमेज आप लोगों को डालनी है और ये जो टाइम है ये भी आप लोगों को एज एन इनपुट देना है। तो आपने क्या करना है, एक फंक्शन लिखना है। Let me make it little more more clearer. Script dot J S और स्क्रिप्ट डॉट जे एस भी बना लूँगा। तो आप लोगों ने एक फंक्शन बनाना है, ठीक है। अब मुझे नहीं पता ये फंक्शन के अंदर आप लोग क्या लिखने वाले हो, ठीक है, लेकिन आप लोगों को इस फंक्शन को फिनिश करना है, ठीक है। एक चीज़ मैं आप लोगों को ऐड करके दूंगा और वो है div dot container, जिसके अंदर बहुत सारे कार्ड्स होंगे और आप लोगों को क्लास यूज़ करनी है डॉट कार्ड, यानी कार्ड नाम की क्लास आप लोगों ने यूज़ करनी है और उसको यूज़ करके आप लोगों ने लिखना है ये फंक्शन। मतलब ऐसे लिखना है कि आप लोग का जो कार्ड होगा उसमें कार्ड नाम की क्लास होगी। ये इनपुट क्या क्या लेगा, एक तो टाइटल लेगा, ठीक है। दूसरा क्या लेगा, दूसरा ये चीज़ लेगा चैनल नेम, ठीक है, तो सी नेम लिख दूंगा इसको मैं। तीसरा क्या लेगा, तीसरा ये लेगा नंबर ऑफ व्यूज़, ठीक है। चौथा क्या लेगा, और एक बात मैं बता दूं, नंबर ऑफ व्यूज़ जो है वो एक इंटीजर है। अब अब मुझे नहीं पता कि आप लोग इसको के लगा के ये सब कैसे करोगे, ये आपका काम है। हाँ भाई लेवल बढ़ गया है, हाँ बढ़ गया लेवल। अगर seven two seven zero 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 है तो आपको उसको खुद लिखना है सेवन टू सेवन के। अगर seven two seven zero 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 है तो आपको सेवन टू सेवन एम लिखना है, ठीक है। वो आपको खुद करना है, ठीक है। ये ये प्रोसेसिंग आपको खुद करनी है इंटरनली इस फंक्शन में। और इसके बाद कितना पुराना है ये, ठीक है, तो इसको ना मैं मंथ्स ही रहने देता हूँ। इसका नाम मैं मंथ्स ओल्ड रखूँगा। हालांकि मैं यहाँ पर आप लोगों को ये भी बता सकता था कि एक डेट दे दूंगा मैं कब पब्लिश हुआ था और आपको ये बताना है कितना महीना या कितना साल पुराना है, वो मैं अभी नहीं कर रहा हूँ, ठीक है।
सिंपल कर दिया। फिर ड्यूरेशन, इसके बाद ड्यूरेशन, और ड्यूरेशन एक स्ट्रिंग है जिसको आपको एज इट इज़ जो है वो लगाना है। तो मैं एक सैंपल कॉल दिखा देता हूँ। तो क्रिएट कार्ड के अंदर मान लो जाएगा Sigma web dev video number two, मान लो ये टाइटल है वीडियो का, ठीक है। मान लो हम इंट्रोडक्शन टू बैकएंड लिख रहे हैं और इस तरह से ये हमारा वीडियो टाइटल आ गया। दूसरा आर्ग्यूमेंट क्या है? दूसरा आर्ग्यूमेंट है चैनल नेम। चैनल नेम मान लो आ गया CodeWithHarry, ठीक है। और मैं ज़रा वर्ड रैप को टॉगल कर लेता हूँ ताकि दिखे आप लोगों को। तीसरी चीज़ क्या है? व्यूज़। मान लो व्यूज़ है 560, ठीक है। ये कितने हैं? 5 लाख हैं। आपको कैसे लिखना है? 560 के करके लिखवाना है इसको, कैसे लिखोगे आप देख लेना, ठीक है। इसके बाद मंथ्स ओल्ड, कितना महीना पुराना है, तो मैं इसको 7 कर दूंगा, ठीक है, 7 मंथ्स ओल्ड। ड्यूरेशन, मैंने कहा था ड्यूरेशन एक स्ट्रिंग है, तो मान लो 3122 ये ड्यूरेशन है, इसको आपको यहाँ पर लगाना है। इसके बाद एक इमेज भी आएगी, एक चीज़ और आएगी थंबनेल, ठीक है। तो ये थंबनेल जो है, थंबनेल का आप लोगों को देना है लिंक। तो थंबनेल का लिंक जो है मैं यहीं से ले लेता हूँ, open image in new tab, तो मैं ये ले लेता हूँ। ये मैंने थंबनेल ले लिया, ठीक है। तो मैंने ये थंबनेल का जो यूआरएल है वो दे दिया। अब आप चाहो तो कोई और इमेज भी दे सकते हो, लेकिन ये आपने करना है, ठीक है। थंबनेल का यूआरएल आप लोगों ने देना है। अगर मैं इसको open image in new tab करूँ या फिर मैं इसको ही पेस्ट कर देता हूँ, तो यहाँ पर देखो ये ड्यूरेशन थंबनेल में बर्नड नहीं होती है, ये अलग से लगाई जाती है। और ये जो ड्यूरेशन है ये अलग से लगी है, और ये कैसे लगी है, पोजीशन प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके लगी है, वो आपको लगाना है, ठीक है। तो ये सब काम आपको करना है। जल्दी जल्दी सब लोग नीचे चैलेंज एक्सेप्टेड लिख दो और काम पे लग जाओ बॉस, ठीक है। और एक बात और, जब जब मैं ये क्रिएट कार्ड को रन करूँगा तब तक क्या होना चाहिए, कंटेनर के अंदर कार्ड जाना चाहिए। आइडियली हम इसको एक बटन से मैप करेंगे कि भाई एक बटन पे क्लिक करो तो कार्ड डायनामिकली ऐड हो जाए। बट अगेन यार, आपने एक कंटेनर को भी कुछ स्टाइल्स देने हैं सच दैट कि जब कार्ड्स ऐड हो रहे हैं तो प्रॉपर ऐड हो, ये नहीं कि आपकी स्क्रीन में बिखर जाएं कार्ड्स इधर उधर, उसका भी ध्यान आपको रखना है। तो यार काम पे लग जाओ, काम बहुत है करने को, और चैलेंज एक्सेप्टेड लिख के ज़रूर जाना, मज़ा आएगा, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने ये Playlist एक्सेस नहीं करी है तो उसको भी एक्सेस कर लेना, बहुत धमाकेदार चीज़ें आने वाली हैं इस कोर्स में। फॉर दोज पीपल जिनका इंटरेस्ट लूज हो रहा है, जो कह रहे हैं कि यार ये तो बहुत ही रिपीटेटिव चीज़ें चल रही हैं, बहुत इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.